नमस्कार, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे chana dal masala puri. ये पूरी बहुत आसान तरीके से बनाएंगे, न हमें स्टफिंग बनाने का झंझट, न ही पूरी फटने की कोई टेंशन। बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाती है और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो चलिए इसे बना लेते हैं। तो हमने एक कप चने की दाल को तीन घंटे पहले पानी में भिगा दिया था और ये दाल हमारी अच्छी तरीके से फूल चुकी है। आप देख सकते हैं बहुत आसानी से कट जा रही है। तो इसे हम साइड में रखते हैं और इसके लिए कुछ मसाला तैयार कर लेते हैं। हम लेंगे एक ग्राइंडर जार और इसके अंदर डालेंगे सात से आठ कलियां लहसुन की, दो हरी मिर्च को मैंने छोटे टुकड़े में काट लिया है, एक छोटा चम्मच जीरा लेंगे और एक चम्मच हमने सौंफ लिया है, इसे भी डाल देते हैं। इसे हल्का सा पीस लेंगे। तो ये मसाला हमारा पीस चुका है। तो मैंने इसे हल्का सा ही पीसा है, हल्का सा मोटा ही पीसा है, बहुत ज़्यादा बारीक हमें इसे नहीं करना है। तो इसे हम एक कटोरी में निकाल लेते हैं। तो इसी जार के अंदर ये दाल भी हम डाल देंगे, इसे भी हमें पीसना है। तो इसके अंदर हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, एक से दो चम्मच, और इसे बारीक पीस लेंगे। तो दाल भी हमारी पीस चुकी है। चलिए हम इसका आटा गूंथ कर तैयार कर लेते हैं। तो हम लेंगे एक बड़ा सा बर्तन जिसमें हमें आटा गूंथना है, डो बनाना है। तो इसके अंदर हम डाल लेंगे एक कप हमने लिया है गेहूं का आटा, मैंने इसे छान करके रख लिया है, इसे डालेंगे और इसी के अंदर ये डाल देंगे चने की दाल जो हमने पीस कर रखी है। अब इसके अंदर हम कुछ मसाले डालेंगे। तो हमने लिया है एक चौथाई चम्मच अजवाइन, इसे हल्का सा क्रश करेंगे, इससे बहुत अच्छी खुशबू आएगी पूरी में। एक चौथाई चम्मच हमने लिया है सोंठ का पाउडर, आप इसकी जगह अदरक का पेस्ट भी ले सकते हैं। तीन से चार पिंच हमने हींग लिया है, ये डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है। और ये जो मैंने मसाला पीस करके रखा था इसे भी इसके अंदर डालेंगे हम। हरी धनिया कटी हुई दो चम्मच, आधा चम्मच हमने नमक लिया है, इसे भी डाल देंगे। तीन से चार पिंच डालेंगे इसके अंदर हल्दी का पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और आधा छोटा चम्मच इसके अंदर हम डालेंगे धनिया पाउडर। बस बहुत ज़्यादा मसाला डालने की जरूरत नहीं है, इसमें ये पूरी बहुत टेस्टी बनेगी। और अब हम डालेंगे इसके अंदर एक बड़ा चम्मच तेल, आप घी भी डाल सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से हम मिला लेंगे। तो ये आटा मैंने गूंथ लिया है और मैंने इसके अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं डाला है, उसी दाल में अच्छी तरीके से गूंथ चुका है, क्योंकि हमें ज़्यादा इसे ढीला नहीं करना है, थोड़ा सा टाइट ही डो बनाना है। तो अब डालेंगे ऊपर से थोड़ा सा तेल, पूरे डो में लगा देंगे। और अब इसे हम पाँच से दस मिनट के लिए ढक करके रख देते हैं रेस्ट करने के लिए, फिर हम इसकी पूरियां बनाएंगे। तो दस मिनट हो चुके हैं, चलिए हम आटा को चेक कर लेते हैं। तो डो हमारा अच्छी तरीके से फूल गया है, इसे हल्का सा मसल लेंगे।
तो चलिए इसकी हम छोटी छोटी लोइयां बना लेते हैं पूरी बनाने के लिए। तो जितनी छोटी या बड़ी आपको पूरी बनानी है उस हिसाब से आपको लोई लेना है और इस तरीके से गोल करेंगे, हल्का सा चपटा करेंगे, इस तरीके से फ्लैट करेंगे और रखते जाएंगे। तो हमने पूरियों के लिए सारी लोइयां बनाकर रख ली हैं। तो चलिए हम पूरी बनाकर रख लेते हैं। तो हम लेंगे एक चकला और इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा डालेंगे। आप चाहें तो तेल लगाकर भी इसे बेल सकते हैं, लेकिन हमें ज़्यादा ऑयली नहीं बनाना है। तो हम थोड़ा सा आटा लगाएंगे और इसके ऊपर एक लोई रखेंगे। तो पूरी को हम बेलकर तैयार कर लेंगे। बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं रखनी है, बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं, थोड़ी सी थिकनेस इसमें होनी चाहिए, क्योंकि पूरी या कचौरी आप इसे कुछ भी कह सकते हैं, दोनों का मज़ा मिलेगा इस पूरी में। तो ये पूरी हमारी बेलकर तैयार हो गई है। तो आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं है, बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं है। तो इसे हम रख लेंगे थाली में और भी पूरियाँ इसी तरीके से बनाकर रख लेंगे। तो पूरियाँ मैंने बेलकर तैयार कर ली हैं। चलिए इसे फ्राई कर लेते हैं। तो हमने कढ़ाई में तेल रख दिया है और तेल हमारा अच्छी तरीके से गर्म हो गया है। तो आंच को हमें मीडियम हाई पर रखना है, धीमी आंच पर हमें इसे नहीं तलना है, नहीं तो पूरी हमारी अच्छी तरीके से नहीं तलेगी। तो हम एक पूरी डालकर इसमें देखते हैं तेल हमारा गर्म हुआ या नहीं। तो तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है और इस तरीके से ऊपर से हम तेल डालेंगे। तो आप देख सकते हैं पूरी हमारी फूल रही है। एक पूरी और डाल देंगे इसमें। एक मिनट तक इसे हम तलने देंगे नीचे साइड में। इसको भी ऊपर से थोड़ा सा तेल डालेंगे और इसे हम पलट देंगे पहले वाली पूरी। आप देख सकते हैं नीचे से कितना अच्छा कलर आ गया है इसमें। दोनों तरफ से अच्छा सा सुनहरा होने तक हम पूरियों को तलेंगे। तो पूरियों का कलर आप देख सकते हैं कितना अच्छा आ गया है। इसे हम निकाल लेंगे प्लेट में और इसी तरीके से सारी पूरियों को हम बना लेंगे। तो हमारी चना दाल की गर्मा गर्म पूरियां बनकर तैयार हो गई हैं। आप इसे अपने मनपसंद चटनी के साथ, सब्जी के साथ, अचार के साथ या फिर चाय के साथ खाइए। खाने में बहुत अच्छी लगती हैं और झटपट बनकर तैयार हो जाती हैं। तो बस फटाफट आप इसे बनाइए, खाइए और हमें कमेंट करके जरूर बताइए कि आपकी चना दाल पूरी कैसी बनी।